सलाम फ्रेंट्स, आज 16 जून है, कल 15 जून को एद हुई, और I thought कि मैं आप सब को विश्च कर दू, हैपी एद, एद मुबालक हो आप सब लोगों को, एक पूरे साल में जिन जिन लोगों से आपका मन मुटाब हुआ हो, या कोई ऐसी बात हो गई हो किसी से, इस पर आप खपा हो उनसे, उनके पास जाके आप एद जरू, हैपी एद जरूर विश्च करियेगा उनको, या तो फिर आपने किसी का अगर दिल दुखाया हो, तो बूल है, एद का मतलब ही यह है कि हम एक दुसरे के साथ, कोई दुश्मन ही ना रख है, और बस प्रेटो गॉड़, प्रेटो ऑल्माइटी, प्रेटो अल्ला, कि हर कोई खोश रहे, मैं तुल रहा हूँ अभी एक हम्द, जो पाकिस्तान के नजम शिराज साब ने गाई थी, बहुत ओल है, ना तेरा खुदा कोई और, ना मेरा खुदा कोई और, आवसम लिरिक्स, आवसम, मैं कोई रिव्यू नहीं दे रहा हूँ, लेकिन बस यह बोलना चाहरा हूँ कि एक ही है उपर वाला, जिसके हम है, जिन्होंना हमें बनाया है, चलिया, हैव ग्रेट, ग्रेट, ग्रेट ग्रेट एद, और मैं आपको बता दू कि मैंने भी एक दिन फास्ट रखा था, एक दिन रोजा रखा था, मैंना, मेरा एक्सपीरियंस आउट अब दे वर्ल था, आउसम, मैं प्यार हो गया हूँ, और बस आप सब लोगों को विश्च कर रहा हूँ, मैं हैपी एक, और मैं जिन-जिन को जानता हूँ मेरे चैनल के थूप, कोरिश भाई हुए, कोरिश गुल साहब, महम्मद विद्वान जी है, हैदर अलिए इमाम जी, और साध्या, और महम्मद बहलोल भाई, जो म्यूजिक में अभी उनका बहुत अच्छा इंट्रेस्ट है, रोहल हयात की वो एक लाइबरी बना रहा है, बहुत चारे और हैं, जो जिनको मैं मिला हूँ, जिनसे मेरी ऑनलाइन बात हुई है, उनको और पुरी दुनिया को, मैं सब को विश्च कर रहा हूँ, हैपी इद, अपने, हम सब लोग अच्छा काम करें, और उपरवाले का नाम ले, इस एद में सब को बरकत मिले, अल्ला की, उपरवाले की, भगवान की, इश्वर की, बस यही चाहता हूँ, हैव ग्रेत इद, थैंक यू